hello friends, आप सभी का मेरे channel Education At Home by Barkha में स्वागत है। आज का हमारा topic है छोटे बच्चों से लेकर के बड़े बच्चों तक का ascending order या increasing order। आज हम अपनी इस video में ascending order सिखाएँगे, इसे increasing order भी बोलते हैं, जो छोटे बच्चों से लेकर तक के बड़े बच्चों तक का होगा। चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम यह समझना समझना चाहेंगे कि ascending order किसे कहते हैं। देखिए, ascending order होता है चढ़ते क्रम, बढ़ते क्रम, इसे आरोही क्रम भी बोलते हैं या छोटे से बड़ा। देखिए, मैंने इस ascending order को अच्छे से समझाने के लिए यहाँ पे एक डायग्राम बनाया है, जैसे कि ये सीढ़ियाँ हैं, one two three four five, ये छोटा है, ये उससे बड़ा है, ये उससे बड़ा है, यानी कि छोटे से बड़ा होता चला जाएगा, यानी कि हमारा जो सबसे पहला नंबर है वो सबसे छोटा आएगा। Ascending order को और अच्छे से समझने के लिए यहाँ पे केवल इसके दो पॉइंट्स ही Basic point है, उन्हें समझना सबसे ज़्यादा जरूरी है। देखिए, आपको जितने भी नंबर्स, देखिए जैसे यहाँ पे ये नंबर्स दिए गए हैं, इन जितने भी नंबर्स दिए गए हैं उनमें सबसे पहले हमें डिजिट्स काउंट करनी है, यानी कि अगर कोई एक नंबर का है, एक डिजिट के हैं तो वो एक डिजिट्स में आपस में कंपेयर होंगे, दो के हैं तो वो दो में होंगे। ठीक है, आगे देखिए सेकंड है नंबर की, नंबर्स की जितनी भी डिजिट्स हैं उनको आपस में हम वन बाई वन कंपेयर करेंगे। तो चलिए मैं आपको इनको एक एग्जांपल से समझाती हूँ शॉर्ट में, फिर हम, मैंने यहाँ पे सेवन एग्जांपल्स लिए हैं, इनको ascending orders में हम अरेंज करेंगे। ये सेवन एग्जांपल्स हैं, मैंने फिफ्टी या ये समझ लीजिए कि नाइन्टी नाइन लैक्स तक के लिए हैं, जो कि आप, जिससे आपको ये असेंडिंग का जो पॉइंट है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको वैसे एक दो एग्जाम्पल से अच्छे से समझाती हूँ अपने ये दोनों Basic points को। देखिए, सबसे पहला क्या है कि दिए नंबर्स में डिजिट्स को काउंट करना। देखिए, जैसे यहाँ पे हमें ये दो नंबर, जैसे हमें ये वाली वैल्यूज दी गई है seven nine ten fifteen twenty five, जैसे कि हमें इन जो ये वैल्यूज दी गई है हमें इनको क्या करना है, ascending orders में करना है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले मैंने आपको बताया जो भी नंबर्स दिए गए हैं इनमें हम क्या करेंगे, डिजिट्स को काउंट करेंगे। देखिए इसमें वन डिजिट है, इसमें भी वन है, इसमें वन है, इसमें कितनी डिजिट्स हैं, टू डिजिट हैं, ये इसमें भी टू है और इसमें भी टू है। तो सबसे पहले हम तीनों वन में ही देखेंगे क्योंकि ये टू बड़ी है, तीनों जो ये डिजिट्स हैं ये बड़ी हैं, इसलिए हमें हम केवल इन तीनों में ही पहले देखना है क्योंकि हम ascending order कर रहे हैं, इसलिए हमें ascending order में सबसे पहले सबसे छोटा आता है, इसलिए हमें छोटा देखना है। देखिए सबसे छोटा है फाइव, तो हम फाइव लेंगे, फिर उसके बाद में सेवन लेंगे, इसके बाद में नाइन लेंगे। अब देखिए इन तीनों में है, अब इन तीनों में ही मेरा जो ये सेकंड है नंबर्स की, की जो डिजिट्स हैं उनको आपस में वन बाई वन कंपेयर करना, ये वाला पॉइंट भी क्लियर हो जाएगा। देखिए ये दो हैं, अब देखिए इसमें हम फ़र्स्ट नंबर जो होता है वन बाई वन, यानी कि इसका भी फ़र्स्ट नंबर, इसका भी फ़र्स्ट नंबर, हम इन्हें कंपेयर करेंगे। देखिए यहाँ पे वन है, ये वन है, ये टू है। अब देखिए टू बड़ा होता है वन से, तो इसलिए हम टू को छोड़ देंगे। अब ये दोनों वैल्यूज हैं, अब इसमें देखेंगे, ये देखिए ये दोनों इक्वल हो गए हैं, इसलिए हम सेकंड नंबर वाला जो डिजिट है उसको क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे कि कौन सी बड़ी है। इसमें ज़ीरो है और इसमें फाइव है, तो देखिए फाइव बड़ा होता है, ज़ीरो छोटा होता है, तो इसलिए यहाँ पे क्या आएगा, टेन आएगा। उसके बाद ये फिफ्टीन और लास्ट में हमारा बच गया है ट्वेंटी फाइव। देखिए मैंने आपको एक ही अपने क्वेश्चन में, एग्जाम्पल्स में दोनों अपने Basic पॉइंट्स क्लियर कर दिए हैं। I hope आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। चलिए हम अपने क्या करेंगे, अब अपनी आगे के जो मैंने सेवन एग्जाम्पल्स लिए हैं उनको अच्छे से करते हैं ताकि और अच्छे से आपके कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाए। देखिए फाइव है, फोर है, नाइन, थ्री, सिक्स, वन, ये सभी सबसे पहले हमारा क्या है, डिजिट को काउंट करना है। डिजिट वन वन डिजिट के ही हैं, तो हम चलिए वैसे अब सेकंड नंबर पे क्या करना है, का, का, आपस में हमें इनको कंपेयर करना है। देखिए सबसे छोटा होता है वन, उसका बाद है यहाँ पे थ्री, फिर है फोर, फिर है फाइव, फिर है सिक्स एंड उसके बाद है नाइन। देखिए अगर आप छोटे बच्चों को सिखा रहे हैं तो उन्हें सबसे पहले क्या करना है कि वन से नाइन तक की काउंटिंग सिखा दीजिए, टेन तक की, उसके बाद में उन्हें अपने आप पता चल जाएगा, चाहे फिर कितनी ही बड़ी डिजिट क्यों ना आ जाए, वो बहुत आसानी से कर पाएँगे, क्योंकि फर्स्ट नंबर सेकंड नंबर ही हमें काउंट करना है, कंपेयर करना है, तो उससे क्या होगा, समझ में आ जाएगा। तो चलिए आगे देखते हैं। देखिए वन, ये टू डिजिट के हैं सभी, सभी टू डिजिट के हैं, तो अब हमें क्या करना है, इनका फर्स्ट फर्स्ट नंबर क्या करना है, कंपेयर करना है। देखिए इसका वन है, इसका टू है, इसका एट है, नाइन है, सिक्स है, थ्री है, तो सबसे छोटा है वन, तो हम सबसे पहले लिखेंगे वन, फिर उसके बाद में सबसे छोटा है टू, ट्वेंटी फाइव लिखेंगे, फिर उसके बाद में है थ्री, थर्टी लिखेंगे, फिर उसके बाद में है सिक्स, सिक्सटी सिक्स लिखेंगे, फिर एक लिखेंगे एटी सिक्स और उसके बाद हम लिखेंगे नाइन्टी एट। देखिए हमारा ओनली फ्यू सेकेंड्स में ही आप Ascending order को बहुत अच्छे से कंप्लीट कर पाएँगे। ऐसे ही आप अपने बच्चों को सिखाइएगा, बहुत आसान है, बहुत ही ज़्यादा ईजी है। आगे देखिए फाइव फोर थ्री है, जैसे कि ये देखिए पहले सबसे पहले हमें क्या करना है, सारी डिजिट्स को काउंट करना है। ये थ्री थ्री डिजिट्स के ही हैं तो हम इसे करते हैं। अब देखिए यहाँ पे अब इसका फर्स्ट नंबर है, हमें कंपेयर करना है। यहाँ पे फाइव है, सिक्स है, नाइन है, वन है, थ्री है। तो सबसे पहला वन होता है, ये वन लेंगे हम, one eight nine. Second number पे देखिए थ्री है छोटा, तो थ्री एट सिक्स। अब यहाँ पे फाइव फोर थ्री, अब यहाँ पे six eight four nine six three. देखिए केवल बच्चों को सिर्फ एक ही बात सिखानी है कि क्या होता है कि सबसे छोटा नंबर हमें सबसे पहले लेना है, यानी कि हम छोटे से बड़ा, यही यही समझाइए कि हमें सबसे छोटा लेना है, छोटे से बड़े चलते जाएँगे।
मैंने इससे पहले अपनी एक डिसेंडिंग ऑर्डर की बनाई है, उसे भी आप देखिएगा, बहुत आसान है, ऐसे ही तरीका है, उसमें क्या होता है, केवल बड़े से छोटा जाना है, ठीक है। कंपेयर करने के Basic point सब कुछ वही है, केवल उसमें क्या है कि सबसे पहले बड़ा लिखा जाएगा और उसके बाद में छोटा सबसे लास्ट में। तो चलिए आगे देखते हैं, सेवन है, थ्री है, थ्री है, सेवन है। सबसे पहले फोर फोर डिजिट्स के ही हैं, ये देखिए फोर फोर है, ठीक है। तो ये सेवन है, ये सेवन है, ये दोनों आपस में कंपेयर हो गए हैं। ये थ्री थ्री है, सबसे पहले थ्री थ्री छोटा है तो हम सबसे पहले थ्री थ्री को लेंगे। देखिए ये कंपेयर किया हमने, ये छोटे दोनों इक्वल हो गए हैं। अब देखिए सिक्स सेकंड नंबर पे लेंगे, सिक्स है, यहाँ पे एट है, तो हम सबसे पहले सिक्स छोटा है तो इसलिए सबसे पहले इसको लिखेंगे, फिर इसके बाद में हम इसको लिखेंगे। अब देखिए सेवन है, सेवन है, ये दोनों इक्वल डिजिट हो गई हैं। अब सेकंड वाली डिजिट्स को कंपेयर करेंगे, यहाँ पे नाइन है, यहाँ पे जीरो है, तो जीरो छोटा होता है तो हम इसलिए इसको पहले लिखेंगे, फिर लिखेंगे हम सेवन नाइन फोर एट। देखिए ये फोर डिजिट्स तक के कंप्लीट हो गए हैं। अब आगे देखिए हमने ली है three to five digits, three to six, ये सिक्स डिजिट हो गई हैं। ये देखिए ये भी सिक्स है और ये है फाइव। तो हमें, मैंने आपको बताया था अभी, जो कम डिजिट्स हैं वो पहले आएंगी, यानी कि ये सिक्स, ये फाइव डिजिट है, ये फाइव डिजिट है, ये छोटा है नंबर दोनों। तो हम अब इन दोनों में पहले कंपेयर करेंगे कि पहले कौन सा आएगा। तो देखिए पहले फर्स्ट डिजिट देखते हैं, इसकी फोर है, इसकी टू है, तो पहले ये टू छोटा है इसलिए हम सबसे पहले टू लिखेंगे, two four six eight nine. आगे देखिए हम लिखेंगे four six eight nine five. अब ये देखिए थ्री थ्री डिजिट्स के हैं, थ्री थ्री के हैं, तो हमें क्या करना है, पहले देखना है कि थ्री डिजिट्स में नंबर वन पे कौन नंबर वन डिजिट है, उनकी इनको कंपेयर करेंगे। देखिए ये वन है, ये टू है, तो वन नंबर छोटा होता है इसलिए हम वन नंबर्स को यहाँ पे लिखेंगे टू एट सिक्स। इसके बाद में देखिए two four five six nine six. देखिए केवल फ्यू सेकंड्स में ही हमने जल्दी जल्दी से कंप्लीट कर लिए हैं। अब देखिए थ्री है, थ्री सिक्स सेवन, ये कहाँ तक के हो गए हैं, ये नाइन्टी नाइन लैक्स तक के हो गए हैं यहाँ तक जो मैंने ये एग्जाम्पल लिया है। तो चलिए हम इसको देखते हैं, three three six six seven है, ये भी थ्री थ्री सिक्स सेवन है, three three six seven, seven seven digits के ही हैं ये। तो चलिए अब इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले नंबर वाला है वो काउंट, उनको आपस में कंपेयर करेंगे। देखिए ये टू है, ये फाइव है, यहाँ पे फोर है, यहाँ पे सेवन है, तो सबसे छोटा टू होता है तो इस वाली वैल्यू को सबसे पहले लिखेंगे। आगे देखिए इसमें सबसे फिर नंबर फोर छोटा है तो फोर को लिखेंगे फोर जीरो। अब इसको लिखेंगे, ये छोटा है फाइव फिफ्टी, देखिए fifty two zero two zero two zero, fifty lakhs. यहाँ से अभी लास्ट लास्ट में आएगा हमारा ये seven, seven six eight nine four three two.
देखिए, हमारे अभी तक हमने सिक्स कंप्लीट कर लिए हैं बिल्कुल आसान तरीके से। अभी देखिए वन टू थ्री फोर ये फोर डिजिट है, ये थ्री डिजिट्स हैं, ये भी थ्री है और ये one two three four five. देखिए ये फाइव डिजिट्स हैं। मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ, ये आपको समझ में आ रहा होगा। लिखती, यहाँ पे लिख देती हूँ, ये फाइव डिजिट्स का है, ये थ्री का है, ये थ्री का है, ये फोर का है। तो देखिए इसमें फाइव डिजिट सबसे बड़ी हो गई है, फोर डिजिट छोटी हो गई है, थ्री थ्री दोनों इक्वल हैं। तो अब हम इनका क्या करेंगे, अब इनके हम नंबर्स की फर्स्ट डिजिट्स को कंपेयर करेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे फोर है, यहाँ पे सेवन है, तो फोर छोटी होती है तो इसलिए हम फोर एट नाइन ये वाला लिखेंगे। उसके बाद में लिखेंगे हम टू सेवन ज़ीरो। अब देखिए ये फोर डिजिट है, ये फाइव डिजिट्स का नंबर है, तो फोर डिजिट का नंबर छोटा होता है इसलिए हम इसे लिखेंगे सेवन सिक्स फोर थ्री। अब यहाँ पे हम इसे लिखेंगे लास्ट में क्योंकि ये सबसे बड़ा है। देखिए मैंने बहुत आसान तरीके से केवल आप अगर अपने ये दो Basic पॉइंट्स हैं, देखिए हमने केवल इन दो Basic पॉइंट्स को लेकर ही क्या किया है, पूरे यहाँ तक के 99 लैक्स तक के अपने जो Ascending ऑर्डर्स हैं वो कंप्लीट किए हैं। I hope आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर आपको अच्छे से समझ में आए हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.